पुषूर्स कर दोस्तों मेरे नाम आकास और मैं काम करता हूँ इंडर मैटेरों तो आप मेरे पीछे पैनल्स देख रहे हैं आज में आपको इनके फंक्षिंग और मेंटेनस के बारे में समझते हैं कि हमें मेंटेनर्स करने सब्सक्राइब करने से पहले क्या का सापधारी बड़ती नहीं पड़ती हैं आप मेरे पीछे देख सकते हैं बहुत सारे पैनल है अराउंड यह 13-14 पैनल है तो महाज आपको इन वैसे कि एक पैनल के बारे में पूरी जानकाई देने वाला हूं बैसिकली मैंने यह बनाई है वह पहली बना ली थी क्योंकि अलाव नहीं होता विना परमीशन के खोलना बंद करना तो मैंने कुछ क्लिप्स इखटा कर रखी हैं आज मैं आपको उन्हीं क्लिप्स का बोईस ओवर करके कुछ जानकाई दूंगा अगर जानकाई अच्छी लग और नीचे बाला होता वैक्तूं चेमर ओपरेसिंच में क्या होता है हमारे जोती है और प्लस को प्रोडुक्छन डिवाइस लागे होती है वाकि शुच लगे होते हैं जैसे कि आफ्प देख सकते यह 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 हमारा स्वेच का वोल्टेज लेने के यह बोल्टमीटर यह मीट सेंस होती है और सेंस होने के बाद हमें प्रोडक्शन देती है बागी आप देख सकते हैं एमर्जेंसी ट्रिप बटन है तो इलेक्ट्रिकल के लिए होती है इसका मतलब कि हमां कोई प्रोडक्शन दिया जिसकी ब्याद से उसमें रैड़ आता है नीचे देख पा रहे हैं आप यह वैक्यूम चेंबर है है ह Matte बैक्यूम चेंबर हमारे मैंन कोंपोनेंट लगे होते हैं इन से हम स्विचिंग करते हैं बागी इसमें भी बटन लगे होते हैं gün Demi क्लोज करने के लिए पैनल में तो बहुत सारी बातों को दिहान ना ना होता उसके वारे में आपको बताना वालों आज की मैनली किसी बी ओपरेशन चैंबर में दो बतन दी होते हैं एक लोगल रिमोट का स्विच और एक ट्रिप न्यूट्र पार ने देते हैं उपको लिए हां घ्रिप करते हैं और को कोई operation नहीं करना है जब हमें कोई operation नहीं करना होता है तो कमें के की लो इससे बाहर निकाले moisturizing Ghost लॉक आउट होने का मतलब है कि जब तक इसमें कीनी लगेगी तब तक यह फिर से चालू नहीं होगा जिस्टे की अलागी प्रोटक्शन होता है यह अच्छे काफी अच्छी बात है ताकि जो भी मेंटेनेंस हो रहा है किसी बेच से चालू नहीं कर पाए कोई भी चाकि रेट कि है कि पाचाइस की फ्रेकवेंसियों होती है हमारी बैसे थे के भी पैनल से सारे के सारे है इसमां जो इंकर इंपूट सप्लाइब वह थे थिसके भी यह और जो हमारा जितना भी और उपर घितने भी रिले रिले या कोई भी शुच्छ जो ऑपर रहा है 110 डीशी पर हो रह इंपुट है वह 33 के भी है आई होप आप और समझी होगा कि हम और समय करते हैं तो कैसे करते हैं अब मैं आपको वद्धाता हूं और सबसे पहले हम इसाफ़ड़ने बढ़ते हैं में दो लाइट होती है एक रेड और एक ग्रीन जो अगर जल लिया तो इसका मतलब हमारा और सुच नहीं लगा है अगर रेड और सुच लगा हुआ है मैं आपको जाता हूं कि जह हम कोई भी ऐपरेशन करेंगे तो उसके उससे पहले हम किन-किन बातों द्यान लगेंगे सबसे पहली बात यह होती है कि हमें अपने कोई भी सीनियर है या हमारा जो मैंने लीजे हमारे हैं इहां पर इन दोड़ों पीची सी रूम है हम पीची सी र करते हैं करना करना कुछ वी अजरा उसके बाद मिलेगी अभेशिक हम सबसे पहले अपना चीनल करेंगे अर्फशल ओण नहीं है और इसके बाद हमारा रिए है कि में कोई हो ड Peg तो नहीं हो रहा है को ऑप देख सकते उसके उपर योंपर हैंने कि अर्याफ है यानि कि त्रे कि और जो हमारे सब्सक्राइं चीज होती है MTR MTR में रैड फिलग तो नहीं रहा है रैड फिलग का मतलब है कि MTR ने कोई सेंस करा है तरह सके आप देख सकते हो इसमें रैड फिलग है इसका मतलब हमारी रिले एक्टिव है जब तक हम रिले को रिशैटर नहीं करेंगे तब तक हमारा कोई भी जो भी आप देख सकते हो यह वारा टे एंज से स्विच है यह काम नहीं करेगा हारे इंडिकेसंस बगरा ठीक है हमें पर्मीशन भी और हमारा अर्थ्ट सुच नहीं लगा है उसके बाद हम टे एंज से सुच से उसे क्लोज करते हीं क्लॉक वाइज घुमा कर ठीक है फिलोग वाइज गुमाते हैं जिससे कि हमारा क्लोज हो जाता है यानि कनेक्टर चिप करना आपको दिखाता हूं पेनले के अंदर और बाहर का उसके पीछे का हमारे पेनले में अंदर क्या लगा होता है जो पर आप ऑपरेशन चैंबर देखनें बहुंआ हमके लेज्च होती है आप देख सकते हैं कि फूल करते हो जो हमारा ओप्रेशन चैंबर होता है कुछ इस प्रिकार का होता है यह इसमें बहुत सारी रिले जले हुई है कुछ बागी जेतनी ऑप्रेशन हो रहे हैं लिखा हुदा है को कुछ इदर है यह कनेक्शन है यह हमारी केबल डिफ्रेंशल से लिए है यह आरी आरे मास्टरिप्र डिले यह हमारी लुमेरिकल्स लिए हैं यह हमारे स्विच्छ इप हैं बोल्ट मीटर एंपीर मीटर वगएरा और अब मेन अंदर से आफको पैसलब के होता है है कि और यहां हमारा लगा वह नहीं है वना है पर कैसल की होता है ऑसी एह बन कैसल की अटाहिफ वहाले पैनल में नहीं था कैसे लिए यह की होती है हमारी इसकी का इसमें डी इए एफ यह जासी कि अपको आप ढ़ेख सकते हो यह हमारा ट्रैफ़ोर टू का है तो हमारा ट्रैफ़ोर टू में किसी दिए से कोई प्रॉब्म आ गए जिसके वह गया हुआ है टेस्टिंग के लिए हैं उसके लिए हम जैसे मानली जए हम पुई अपने और कुई सब तरक करना उस टाइम पर हम क्या करेंगे सबसे पहले अपना पैनल लगाएंगे पैनल से की निकालेंगे यहां से की निकालने के बाद मैंनली होता क्या जैसे कि इसमें 3 की दी हुई है वह हमारी एल्टी पैनल जो दर्लागा हुआ है उससे निकल गाएगी और इसमें लग मेंटे लेंस उसम कि आइंग और इसमें लगा देंगे जिस्टेगी इसके डोर को खोल बाते हैं इसके डोर के जस्ट पीछे लिमेटर सुच लगा होता है जैसी हम खोलते हैं था हुआ पुछ से ट्रैफों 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 कि अपको किशी भी ट्रास्फार्मर की जान करें चीज़ है तो मेंको आप कमेंट इसके बारे में एक सेप्लेड वीडियो बनांकर बता दूँगा मैं इसलिए ने बता पार हूँ आपको क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी ज्याद लंबी वीडियो करना नहीं चाहता को ऐसे का अंदर से और से कैसा होता है मैंने आपको ओप्रेशन चेमब दिखा दिया हम आपको बैक्ण सेंबर दिखाने वारे हुआं अंदर्र से क्या होता है यदि उता अरी अबoa हरुड ने दीख सकते हैं लिख फोई बिहानी न हो आपको दिखानए वाल हो कैसा होता है मैंने वीडियो पहले बना रखी है इसा नहीं कोई गडव होता है कुत हैं वैक almost mimbres थो झूंवारा पैनल विएख में तर फिश होता है इसमें चतता है इसमें लिमेंटर स्विच लगा होता है जैसे हैं गेट को खोलेंगे तो हमारा पैनल ट्रीप हो जाएगा जब देखेपा रहे हैं यह वाले यह होता है लिमेंटर स्विच जैसे जो इसका गेट है लागा देंगे जो चालू रहेगा जब भी हमें कोई मेंटेनेंस करना होता है अपने पैनल में तो सबसे पहले मेंडोर खोलते हैं मेंडोर खोलने के बाद इसका केवल ट्रे निकल निकल आया साइड में देख सकते हैं आप जहां है तोल्डा हमारा उसको जस्ट नीचे होता ह उसके बाद हम लगला हाथ से प्रेस तरगे लोक को अनलोक कर देते हैं और उसके बाद में ट्रे लाकर जो ट्रे होती है उसले लाकर बाहर की तरप खींच लेते हैं अपने पैनल को जी होता है हमारा पीटी होता है तो आप देख सकते हो पीटी कुछ इस तरहीए का होता है जिसे कि बाहर निकाल लेते हैं, बाहर निकालने के बाद हम अपना मेंटरेंस बर्क कर सकते हैं, चाहिए पीटी का हो या अंदर कुछ पैनल में हो, पीटी में आप देख सकते हो कुछ इस तरीगे के स्पील्स लगी होते हैं, जो यह कनेक्टर होते हैं, जैसे हम कोई उप्रे लिए हमें ति ने को च्टार्ट कर दिया जो कि यहां अंदर का साइड करक रेकाट करते हैं कि इनके अंदर मैंने के चानल घ्काल compartment तुम पीटी को अंदर करने के लिए सेम टेक्निक अपनाते हैं बस पीटी को रखते हैं ट्रेपर और अंदर की तरफ कुछ कर देए जो लगाना पड़ता है जैसे कि पुछ होती है यह अंदर जाके लोग हो जाती है खुछ से हमारे ल्टी पैनल से जब भी दिखा रहा था कि अपने पैनल में वागी हमारा डीजी डीवी है 110 बोल्ट आप देख सकते हैं 110 बोल्ट डीजी डीवी जो ऑपरेशन के लिए ऑपरेशन के लिए हैं सप्लाई जा रही है एल्टी पैनल है हमारा अगर आपको पूरा सब्स्टेशन के बारे में कुछ सेपरेट वीडियो अगर आपको किसी बी चीजी के बारे में कोई डाउट हो तो आप मेरे कमेंट करते हैं मैं आपको अलग से समझा दूगा या लग से वीडियो सेपरेट वीडियो बना करें आपको समझाने कोशिच करूँगा झाल